मैं सरप्रथम तो केंद्रिय वित्मंत्री जी का स्वागत करता हूँ कि इंसॉल्वेंसी एंड वेंकरफ्सी कोड में जो ओर्डिनेंस के माध्यम से सरकार तुरंट जो परिवर्टन लेकर के आई है वो इस बात को दर्शाता है कि इस कानून में सरकार कितनी सजक्ता के साथ सारे विश्यों की मॉनिटरिंग कर रही है एक साल पहले जब इंसॉल्वेंसी एंड बेंकरफ्सी कोड को पास किया गया था तो देश में एक विश्य था कि हमारे देश में जो पूंजी बाजार है और जो लोग भी किसी भी प्रकार का निवेश करते हैं अगर कोई कंपनी कोई फर्म दिवालिया होने के कागार पे जब पहुसती है तो लगभग उसको साथ आठ एथार्टी से गुजरना पड़ता था टेक्स एथार्टी अलग होती थी, लेबर एथार्टी अलग होती थी कंपनीज लॉं में अलग केस चलते थे, चेक बाउंस के अलग केस चलते थे सिविल डिस्प्यूट अलग चलते थे फिर BFI और EIFR की जो प्रक्रिया थी वो इतनी लंबी थी कि सही समय पे जो पैसा बाजार का जो लगावा होता था उसका मिलना बड़ा मुश्किल होता था और इसलिए इसको एक कॉंप्रिहंसिव तरीके से इंसल्वेंसी एंड बैंकरपसी कोड को लाया गया जहा तक इस कानून के आने के बाद इसके परियोग का विशः है पिछले एक साल में ही NCLT में 500 से जज़ादा अप्लिकेशन इसके लिए फाईल हुई है यह जो अप्लिकेशन 500 से ज़ादा फाईल हुई है यह इस बात को दर्शाता है कि इस कानून की कितनी आउशक्ता थी और इस समाधान के कानून को आगे बढ़ाने के लिए जो एक लंबे समय से निर्णे लिया जाना था उसकी कितनी ज़्यादा आउशक्ता थी और इसमें भी जो एप्लिकेशन्स आए हैं पांसो जो एप्लिकेशन NCLT में आई है उसमें से आदी से ज़्यादा एप्लिकेशन जो है वो ऑपरेशनल क्रेडिटर के द्वारा फाइल की गई है यह इस बात को दर्शाता है कि 2016 के पहले ऑपरेशनल क्रेडिटर को इस प्रकार से जाने का और किसी भी वित्य स्थिती में जो दिवालिया होने वाली फर्म है उसमें एक अपने लीए जो एक उनको एक उत्तर मागने का जो विशया होता है समाधान करने की जो प्रक्रिया है उससे वो वंचित है लेकिन जो सबसे बड़ा संशोधन इसके माध्यम से हम लेकर के आए है और सरकार ने जो मैंने प्यारम में सरकार को बधाई दी है कि जो संशोधन लाना है उसका ताथपर ये है कि जो भी company दिवालिया की इस्तिती में जा रही है उसमें जो resolution applicant है वो resolution applicant कौन हो सकता है क्योंकि अभी जो haircut की बात भी आई है कि जो company का जो haircut है उसका लाग उठाने के लिए कहीं वही तो लोग नहीं है जिनके कारण से company दिवालिया होने के कगार पे पहुची है जिसके कारण से company की इस प्रकार की इस्तिती बनी है कि वो company रिण के भार से ग्रस्त हो करके दिवालिया होने की इस्तिती पे चली गई है और इसलिए section 5, 25 और उसके जो consequence amendment इस bill में किये गए है कि वो व्यक्ति जो company को इस इस्तिती में लाने के लिए जिम्मेदार है और जिसकी बाजार में जो रिण के बारे में जो इस्तिती है उसके उपर संदिक दता और प्रश्ण चिन्न लगे वे हैं कम से कम अगर हमें resolution mechanism को transparent करना है effective करना है तो resolution applicant बनने के लिए उसको रोका जाए और इस कानून में जो 29 में जो disqualification का प्रावधान रखा गया है निश्चित रूप से उस disqualification के प्रावधान से सुनिश्चित होगा कि कम से कम व्यक्ति जो company को दिवालिया बनाने के कगार पे ले गया है वो उसका दुरूपियों करके पुने उस company में ना जा सके जिसके कारण उस company का non-performing asset बढ़ा और loan को payment नहीं किया सम्माने उपसभापती महोदे ये सच है कि अभी insolvency और bankruptcy का जो jurisprudence है जो कानून है ये अभी विक्सित हो रहा है ये कानून जब हम लेकर के आए हैं तो इसको लाते समय भी ये जानकारी थी कि insolvency professional खड़े करना उसके लिए व्यवस्ता कड़े करना उसके लिए पद्दती खड़ा करना और एक mechanism को करना कि हम एक बहुत छोटे समय के अंतरगत बाजार में जो पूंजी का प्रवा है और बाजार में जो रिण है उसके जो कंपनी डूपती है उसको किस प्रकार से बचा सके हैं और एक वर्ष अधिक का जो समय का जो सरकार का जो अनुभव आया है और जो समस्या संग्यान में आई है उसी के समाधान के लिए ये वर्तमान जो ओर्डिनेंस है सरकार लेके आई है और इसलिए ये जो समस्याओं का आना सुभाविक है लेकिन इसके जो तोरिष समाधान सरकार ने किया है सरकार इसके लिए बधाई की पात्र है और insolvency की इस्थिती किसी भी company के लिए कोई lawn का payment और repayment के नहीं हो पाने की इस्थिती में जब आती है तो देखना बहुत महत्पूर्ण है कि ऐसी इस्थिती में कम से कम व्यवस्था का दुरूपयोग ना हो कानून का जो उदेश्य है कि कानून बाजार में जो पूंजी का प्रवा है या company में जो निवेश है वो एक सुरक्षित तरीके से अगर वो repayment नहीं हो पारा है अगर resolution plan नहीं बन पारा है अगर उसमें किसी प्रकार का और कोई समधा नहीं हो पारा है तो कम से कम उसका जो object है उसमें किसी प्रकार का अवरोध जो है उत्पन ना हो और इसलिए समय बद तरीके से सरकार ने इसको पूरा करने का काम किया है ये संशोधन वर्तमान सरकार के जो कानून के प्रति जो गंभीरता और प्रतिबदता है उसको बताने का काम करता है इस समय देश भर में बहुत सारे इंसल्वेंसी रिजूलूशन जो हैं वो एंसील्टी में समाधान के लिए लंबित हैं और ततकाल प्रभाव से एप्लिकेंस को अगर डिस्कौलिफिकेशन नहीं किया जाता आदे से जादा मामलों में इस प्रकार की दिक्कत सरकार के ध्यान और संग्यान में आयती है और इसलिए सरकार ने ओर्डिनेंस को लाकर बहुत सही समय पर जो लोग इसके लिए क्वालिफाई नहीं करते हैं उसको डिस्क्वालिफाई करने का काम किया है और जो लोग resolution plan दे चुके हैं वो भी एक उचिस सीमा के अंतरगात अपनी जो overdue राशी है उसका भुक्तान कर सकते हैं उपसवापती मौदे अगर एक उधारन से इस बात को हम लोग समझने का प्रियास करें कि किसी कमपनी अत्वा वेक्ती ने अगर क्रेडिटर से लोन लिया है तो उसके पास विकल्प है कि या तो पूरा पेमेंट करके अपनी कमपनी को इंसल्वेंसी में जाने से बचा ले अत्वा उसकी ब्याज राशी का भुक्तान करके उस अकाउंट को पुने ऑपरेशनल करा ले अगर इन दोनों में से वह कोई विकल्प नहीं चुनता है तो कमपनी इंसल्वेंसी में चली जाती है और बाद में रेजोलूशन एप्लिकेशन दे कर उस कमपनी को बहुत अगर कम राशी में खरीद ले प्रियास करता है तो ये किसी भी प्रकार से नियायोचित नहीं कहा जा सकता है और इसलिए सेक्शन 29 में जो प्रावधान लाए गए है कि दिवाला और संशोधन अक्षमता कानून अपने सही उद्देश्यों के साथ लागू हो सके एक ऐसा व्यक्ति जो अपना दियवा कर्ज वापस देने की इच्छा नहीं करता उसकी की गई गलती से उसको लाभानव होने से रोकना बहुत जरूरी है और इसलिए क्लास फाइफ में भी अमेंडमेंट लाया गया है यह संशोधन उन लोगों को कंपनी पावर कंट्रोल रोकने के लिए है जिनोंने कंपनी को दिवालेपन के कागार पर पहुचाया है और इसलिए विधेयक इंसल्वेंसी रेज प्लान सब्मीशन को वो स्विक्रती दे और यह पूरी व्यवस्ता हमने इस पूरे कानून के अंतरगत इसलिए लागोकरी की भारत के अर्थ तंत्र में पारदर्शी व्यवस्ता और कारोबार में सुगमता की द्रश्टी से एक बड़ा परिवर्तन हो और आज सरकार अगर इस और डूइंग बिजनिस में हम लोग देश में विश्व में रैंकिंग में उपर आए हैं तो उसका एक बहुत बड़ा कारण है कि सरकार ने बहुत द्रड़ता के साथ जो रिफार्म्स के इश्यू है और कम से कम पूंजी बाजार में जो लोगों की पूंजी की है उसके लिए सरकार ने व्यवस्तागत परिवर्तन किये हैं व्यापारिक व्यवस्ता में सरकार ने पारदर्शी तरीके से स्वस्थ प्रतिस्परदा का महोल खड़ा हो इसके लिए इस प्रकार के कानूनों को बना कर इस दिशा में आगे कदम बढ़ाए हैं और कम्पनियो थोड़े समय में इस विशे को लाकर के इस ओर्डिनेंस को लाकर के एक नया रास्ता बनाया है और अगर इस प्रकार का कोई लॉन कंपनी में लिया जाता है तो उसको रीपेमेंट करने के लिए पूरी विवस्ता बनाने के पूरा मैकेनिजम जो है वो सरकार ने करा है लेकिन जो और्डिनेंस आया है और इसमें जो सरकार ने जो पूरा एक डिस्क्वालिफिकेशन की जो एक सीमायक ताय कर ये रेजुशन एप्लिकेंट के लिए वो निश्चित रूप से इस कानून को मजबूती प्रदान करेगा और आने वाले समय में इस देश में इंसॉलवेंसी औ बैंकरफ़ी कानून के माध्यान से हम देश की पूंजी को सुरक्शित करके देश के उद्द्योग व्यापार को बड़ा पाएंगे हम सब मिलकर के इस कानून को जो एक सही समय पे सरकार संशोधन लाईए इसको स्विकृती प्रदान करके इस कानून को उसके रूप चलाने के लिए हम सब लोग समर्थन दे यही अपक्षा है धन्याद।